पढ़ना है, आज 8 घंटे पढ़ना है, 8 घंटे के 8 मिनट भी पढ़ाई नहीं करें होता है सब के साथ होता है? तो उसके लिए क्या करें? देखो, it's absolutely simple आप लोगों को ये समझना है कि लाइफ के हर कदम पे चाहे आप हो, चाहे मैं हो हमारे पांस दो चॉइस होती है कुछ करने की कुछ ना करने की कुछ अच्छा करने की कुछ बुरा करने की सही रास्ते पे चलने की, गलत रास्ते पे चलने की आपको सरफ इतनी सी चीज समझ दे है कि आपकी लाइफ, जो आप चाहते हो जो आपके सपने हैं, उसके बेस पे डिसाइड होने वाली, कि आप कितने सक्स वोग या कितने फेल हो गे, वो डिसाइड होने वाली है, छोटी-छोटी चॉइसिस के बेसुना है last year, हम क्या करते हैं, हम उमेशा कुछ बढ़ा करने की सुफते रहते हैं, कि एकदम से कुछ बड़ा हो जाए, एकदम से कुछ बड़ा होने लगते हैं, अरे ना भाई, छोटी-छोटी चीजों पर ध्यान दो, छोटी-छोटी जो लाइफ में चॉइसिस आ रही है न, दिन में हजारो चॉइसिस आती है, पोशिश करो बड़ी चॉइसिस को छोड़ो, छोटी-छोटी चॉइसिस पर खरे उत्रो, अपनी नजर में उत्रो, लाइफ में आगे बढ़ने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है, कि आपको खुद की नजरों में उठना है, जो इनसान खुद की नजरों में उठ गया, तो दुनिया की नजरों में तो अपने लेकिन उसको पूरा अगर एक commitment किया आपने आपसे उस commitment को पूरा करता है छोटी छोटी चीज़े जो हम कर रहे हैं आप चाहे कुछ करो या ना करो दोनों ही choices हैं दोनों आपके future को affect करने वाली है अभी अगर आप लोग अपने खुद के commitments पूरे नहीं कर पा रहे हैं तो किसी और को दियो हुए commitments आप कैसे पूरे गरोगे तो आपके बात की क्या value रह जाएगी खुद की नजरों में और दुनिया की नजरों में जो भी लोग successful हुए है बिजनस में और किसी भी फील में एक बात पकी है कि वो सब अपनी बात के पके हैं कभी भी देख लेना एक अंदर एक commitment किया अपने आप से पता है कि यार अगर मैं daily exercise करूँआ तो मुझे दर्ध होगा boring है सब कुछ है लें commitment किया है न तो पूरा करना है पढ़ना है commitment किया है 8 गंटे पढ़ाईगा commitment नहीं करना चलो एक गंटे का करना है लेकिन एक गंटे हर हालत में पढ़ना है दीरे दीर अपने आप कब बड़े हो जाएंगे वो पता लिए बाहर देखना छोड़ दो अंदर देखना शिरू कर दूसरों पर ब्लेम टालना बंग कर दो ममी बाबा पे दुनिया पे इस पे उस पे कुछ के ओपर अपनी रिस्माजिबिलिटी लो अब वेरी इम्मोर्टन आपके लिए नहीं है सबके लिए है आप चाहे कुछ करो या ना करो आप सोते रहो पूरते लिए 24 गंटे में से 20 गंटे सोते रहो उल्टे सीधे काम करते रहो पी करके गई पर लेट जाओ सड़क के साइड में किसी को कोई फ़क्नी बढ़ने वाला है उस दुनिया को कोई झाल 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 झाल